Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज के लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, सेम बिल्कुल क्वेश्चन नंबर वन जैसा ही है जैसे अभी हमने लास्ट लेक्चर में किया था। तो आइए पढ़ते हैं। एज्यूमिंग इंटरेस्ट एट ट्वेल्व परसेंट, आपको जो इंटरेस्ट है वो ट्वेल्व परसेंट गिवन है। Calculate total market value and weighted average cost of capital. ये weighted average cost of capital वही है K naught of each firm. Each firm मतलब यहाँ पे हमें बहुत सारी फर्म्स दे रखे, तो हर एक फर्म का आपको निकालना है on the basis of following information. अब आइए इन्फॉर्मेशन देखते हैं क्या गिवन है। आपको यहाँ पे चार कॉलम मतलब पांच बने हुए, चार कॉलम फर्म के हैं, firm A, firm B, firm C और फर्म डी। उसमें ईबीआईटी सबका दे रखा है इन्होंने, इंटरेस्ट दे रखा है और आपको के ई यानी कि परसेंट कॉस्ट का फिफ्टीन, एटीन, सिक्सटीन और ट्वेंटी, ये सब आपको यहाँ पे गिवन है। तो हमें क्या निकालना है यहाँ पे, वही सेम जो भी निकाला था, मार्केट वैल्यू निकालना है फर्म का और के नोट निकालना है, मतलब वैल्यू ऑफ फर्म निकालना है और के नोट। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। सेम आपको वैसे ही करना है, बस आपको यहाँ पे चार फर्म दे रखा है तो चारों के लिए कैलकुलेशन करनी है। पहले हमने जो किया था उसमें एक ही कॉलम बना था अमाउंट का और यहाँ हम यहाँ पे पर्टिकुलर्स में मतलब लिखते थे, लेकिन अब आपको चार कॉलम बनाने हैं, एक दो तीन और ये समझ लो चार। ठीक है, इस तरीके से चार कॉलम आपको बनाने हैं। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। तो ये हमने यहाँ पे फॉर्मेट बना लिया है। पहले हम लिखेंगे question number two, determination of K naught यानी कि cost of capital and value of a firm यानी कि B, A B C D, चारों फर्म का आपको कैलकुलेट करना है। और यहाँ पे लिखा हमने पर्टिकुलर्स और अमाउंट का कॉलम्स बनाए हैं, चार बनाए क्योंकि चार फर्म है, फर्म ए बी और सी डी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेम बिल्कुल वैसे ही करना जैसे क्वेश्चन नंबर वन में किया था। पहले ई बी आई टी लिखेंगे आप तीनों फर्म, चारों फर्म्स का जो कि आपको गिवन है, बुक में गिवन है ये। पहले है सात लाख पचास हजार, नेक्स्ट है आपको दस लाख पचास हजार गिवन है ये। उसके बाद आपको गिवन है पंद्रह लाख फर्म सी के लिए और फर्म डी के लिए है आपको बीस लाख गिवन है। ठीक है, अब लेस करेंगे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट भी आपको गिवन है, आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। वो है एक लाख बीस हजार माइनस हो जाएगा ये। फिर यहाँ पे आपको गिवन है एक लाख, ये हमने सारे अमाउंट यहाँ पे लिख लिया है। इंटरेस्ट जो हमें बुक में गिवन है एक लाख बीस, एक लाख पचास, एक लाख अस्सी और यहाँ पे तीन लाख। अब इसको माइनस करेंगे, माइनस करके जो आएगा वो यहाँ पे लिखेंगे। और ये जो अर्निंग होगी वो कौन सी अर्निंग है, earning available to equity share holder, share holders की अर्निंग है वो अर्निंग है। ठीक है, तो आइए करते हैं।
आगे बजे मेरे घंटे।
अब ये जो अर्निंग्स अवेलेबल हुई है, ये जो अर्निंग है ये हमारे शेयर होल्डर्स की अर्निंग है, हमने यहाँ लिख दिया है। अब हम कैपिटलाइजेशन रेट लिखेंगे, सेम जैसे वैसे लास्ट लेक्चर में किया था वैसे ही आपको यहाँ करना है। तो कैपिटलाइजेशन रेट इनकी कॉस्ट जो कि आपको बुक में गिवन है फिफ्टीन परसेंट गिवन है, डेसिमल भी लिखेंगे जोर, ये हो जाएगा zero point fifteen, zero point eighteen, ये लिख लिया हमने कैपिटलाइजेशन। अब उसके बाद हम क्या करते हैं, मार्केट वैल्यू निकालते हैं इक्विटी का। मार्केट वैल्यू ऑफ इक्विटी, इसको कैसे निकालना है, जो भी अर्निंग्स अवेलेबल है ना इक्विटी के लिए, ये जो अर्निंग है ये, अगर देखो ऐसा होता था जो भी अर्निंग है उसका आप hundred divide by twenty percent जो भी गिवन होता वो करते थे, उल्टा करते थे। ट्वेंटी परसेंट ऐसे नहीं करते क्योंकि हम पूरा वैल्यू निकाल रहे हैं अपने इक्विटी शेयर्स का, तो हंड्रेड बाई ट्वेंटी उल्टा करता है, पूरा हंड्रेड परसेंट हमें देखना है कि कितना वैल्यू है हमारे इक्विटीज का, वो करना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। देखो हमने यहाँ पे लिख लिया है मार्केट वैल्यू जो भी हमें मिला है, ये हमने कैसे निकाला है, सेम वैसे ही जैसे अभी तक आपने किया था, जो आपका अर्निंग्स है into hundred divide by rate आपको जो गिवन है पंद्रह परसेंट, अठारह परसेंट, सोलह, बीस, जो भी है वो लिखना है, ठीक है। मैं यहाँ एक बार बता देती हूँ हमने कैसे निकाला है। ये हमने निकाला जो भी अर्निंग्स अवेलेबल है, जैसे कि छह लाख तीस हजार है सपोज, इंटू में हंड्रेड और डिवाइड किया हमने इसे फिफ्टीन से, तो ये सब निकल कर आया है। अब यहाँ छह लाख तीस हजार इसके लिए लिखा है मैंने फर्म ए के लिए, फर्म बी के लिए तो ये लिखेंगे, और फर्म सी होगा तो ये, फर्म डी होगा तो सत्रह लाख। अब हम मार्केट वैल्यू ऑफ डेप्ट निकालेंगे। अब देखो मार्केट वैल्यू ऑफ डेप्ट आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा यहाँ पे। अभी तक आपको गिवन होता था कि डेप्ट इतना है, दो लाख पांच लाख, यहाँ पे तो गिवन नहीं है, लेकिन यहाँ पे उससे रिलेटेड कोई क्लू गिवन है जो है हमारा इंटरेस्ट, जो कि हम डेप्ट पे देते हैं, है ना, इंटरेस्ट देते हो ना डेप्ट पे, तो हम इसकी हेल्प से डेप्ट का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो जो भी इंटरेस्ट है, जैसे अभी हमने करा, जो भी इंटरेस्ट है जैसे एक लाख बीस हजार है, तो आपको उसको डिवाइड कर देना रेट से। रेट क्या है आपका बारह परसेंट, बारह परसेंट बोले तो जीरो पॉइंट वन टू, ये आपको बुक में गिवन है ना rate, assuming interest rate at twelve percent, तो जीरो पॉइंट वन टू। तो जो भी इंटरेस्ट है, सपोज जैसे आपकी बार इंटरेस्ट हमारा एक लाख बीस हजार है, जैसे ये रहा, देखो मैं यहाँ कैलकुलेट करती हूँ, एक लाख बीस हजार आपका इंटरेस्ट है और आपको उसको डिवाइड कर देना बारह परसेंट, तो यानी कि पॉइंट वन टू, तो ये कितना आ गया आपका, ये आ गया आपका दस लाख, तो आपको दस लाख लिखना है, समझ आया। तो इस तरीके से हमें मार्केट वैल्यू यहाँ पे निकालना है अपने डेप्ट्स का। यह आ गया, ऐसे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट हमें यहाँ पे एक लाख पचास हजार गिवन है, तो एक लाख पचास हजार इंटरेस्ट हो गया, डिवाइड करेंगे रेट पॉइंट वन टू से, यह आ गया आपका बारह लाख पचास हजार, तो यहाँ बारह लाख पचास हजार लिखेंगे। ऐसे ही नेक्स्ट करेंगे। अब नेक्स्ट क्या है, एक लाख अस्सी हजार, तो एक लाख अस्सी हजार डिवाइड करेंगे पॉइंट वन टू से, ये आएगा पंद्रह लाख, तो यहाँ हम लिखेंगे पंद्रह लाख। और ऐसे ही नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट हमें जो इंटरेस्ट रेट है वो गिवन है तीन लाख, तो तीन लाख अगर आप डिवाइड करोगे पॉइंट वन टू से तो ये आपको मिलेगा पच्चीस लाख। बस अब क्या करना है, अब हम इनको प्लस कर देंगे, आप इन्हें प्लस कर दो, अब आप इनको प्लस करो, अगर आप इसे प्लस करोगे, देखो फोर्टी टू और टेन ये कितना हो जाएगा फिफ्टी टू तो ये आ जाएगा आपका बावन लाख, ठीक है? तो फर्म ए का जो वैल्यू कितना है, बावन लाख है। ऐसे आप इसको और इसको प्लस करोगे तो ये कितना आएगा, बासठ लाख पचास हज़ार। ऐसी नेक्स्ट ये कितना आएगा, अगर आप इसको इसको जोड़ोगे तो ये नाइन्टी सेवन हाँ ninety seven lakh fifty thousand आएगा। और नेक्स्ट ये तो आ जाएगा आपका एक करोड़ दस लाख, एक करोड़ दस लाख, ठीक है, ये आ गया, क्लियर है। तो ये जो निकल के आया है ये क्या कहलाता है, ये हमारा कहलाता है वैल्यू ऑफ़ अ फर्म। तो फर्म का कितना वैल्यू है, तो हम यहाँ लिखेंगे वैल्यू ऑफ़ दी फर्म, जो हमसे वो क्वेश्चन निकलवा रहा था, और इसको वी से नोट करते हैं, ठीक है। तो ये निकल गया। अभी अभी खत्म नहीं हुआ, अभी क्या निकालना है हमें, कॉस्ट निकालना है। इसका जो कॉस्ट क्या रहा है, कॉस्ट का क्या रहा था वो कि जो एवरेज कॉस्ट है ना, वेटेड एवरेज कॉस्ट, वो भी कैलकुलेट करो, तो वो भी हम निकालेंगे। वो कैसे निकालना है, सेम वैसे ही जैसे अभी तक हमने करा था। कैसे किया था हमने, जो हमारा अर्निंग होता है मीन्स ईबीआईटी, उसको डिवाइड करते हैं वैल्यू ऑफ़ अ फर्म से। तो पहले मैं यहाँ लिख लूं weighted average cost of capital, weighted average cost of capital, same वैसे ही करना है, दिख रहा है आपको, ये देखो आप देखिएगा के नॉट बोलते हैं हम इसे। ये कैसे निकलता है, E B I T divide by V, value of a firm. तो बस अब ई बी I T आपको पता है, वैल्यू ऑफ फर्म आपको पता है, आप इन्हें क्या करो, बस डिवाइड कर दो और आपका यहाँ पे आपको आंसर मिल जाएगा। ये देखो हमने यहाँ कैलकुलेट कर लिया है, सेम वैसे ही निकाला है और इनटू में हंड्रेड भी करा है। तो इस तरीके से हमारी वैल्यूज निकल आ रही है। फर्म ए का है four point four, fourteen point four two percent, percent में आएगा ये। नेक्स्ट फर्म बी के लिए sixteen point eight, firm C के लिए है हमारे पास में six fifteen point three eight और फर्म डी के लिए है एटीन पॉइंट वन एट। तो ये हमारे क्वेश्चन नंबर टू पूरा कर लिया है। यहाँ पे आपको यही दिखाना था और कुछ नहीं करना है इसमें, कुछ और पूछा ही नहीं गया, जो पूछा गया बस आपको उतना ही करना होता है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट, ठीक है। यहाँ पे हमने कैसे किया, सेम क्वेश्चन में वन की तरह ही करा है, बस यहाँ पे हमें चार फर्म गिवन थी। ओके, तो आज के लेक्चर में इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, stay connected.